फैक्टराइज करना है ये question twelve x square minus seven x plus one, twelve x square minus seven x plus one. हमें क्या करके देखना है, इसमें तीन टर्म है, एक टर्म ये रहा, एक टर्म ये रहा, एक टर्म ये रहा। ये एक polynomial है जिसे हमें फैक्टराइज करना है, मतलब इसके गुणनखंड करने हैं, फैक्टराइज करना हमें इसे। तो इसके फैक्टर्स कैसे निकालेंगे जी, पहले हम इसे देखेंगे, ये ट्वेल्व है और ये वन है, तो हम देखेंगे इसके क्या क्या फैक्टर बनने हैं। Twelve into one that is equal to twelve आएगा। इन दोनों की गुणा करें तो बारह आए, बारह एकम बारह, और जोड़ें तो कितना आना चाहिए सात। तो दूसरा कोई फैक्टर देखेंगे, क्योंकि ट्वेल्व को वन में जोड़ेंगे तो बेटा ये तो आ नहीं रहा, ये तो थर्टीन आ रहा है ये वाला फैक्टर। और दूसरी चीज़ हम कोई और फैक्टर सोचते हैं, देख लीजिए चार तिया फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है। देखिए मल्टीप्लाई कर रहे हैं पहली और दूसरी टर्म को तो कितना आ रहा है जी, ट्वेल्व आ रहा है, और अगर इसे जोड़ दें four plus four plus three तो कितना आ जाएगा सेवन। तो देख लीजिए हमें ऐसा फैक्टर मिल चुका है, फोर और थ्री ट्वेल्व के फैक्टर हैं, जो क्या करेंगे मल्टीप्लाई करने पे तो हमें क्या दे देंगे बेटा, ट्वेल्व दे देंगे, और जो है जोड़ने पर क्या दे देंगे सेवन। देख लीजिए ट्वेल्व की वन में मल्टीप्लाई करें तो कितना आ जाए, ट्वेल्व आ जाए, ठीक है। तो अब ऐसा नंबर ढूंढना है, हमने ढूंढ लिया, चार और तीन ऐसे नंबर हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह ही आ रहा है, और अगर हम इन्हें ऐड कर देंगे तो बेटा कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा स्टूडेंट। तो बस अब हमारा काम हो चुका है इसमें। अब हम इसे सेवन को क्या लिख सकते हैं, फोर प्लस थ्री लिख सकते हैं। तो हम नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को इस वाले टर्म को एज it is उतार देंगे, माइनस को भी एज it is लिख देंगे। सेवन को क्या लिख सकता हूँ मैं, फोर प्लस थ्री लिख सकता हूँ, फोर प्लस थ्री लिख सकता हूँ, जैसे हमने अभी स्प्लिटिंग करी थी, और इंटू एक्स, क्योंकि सेवन जो है एक्स के गुणा में है और एक्स जो है सेवन के मल्टीप्लीकेशन में है, और प्लस का वन एज it is लिख देंगे स्टूडेंट। यहाँ तक हमारा एक हो गया काम। अगले बार हम नेक्स्ट लाइन में जाएंगे तो हम क्या करेंगे, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है। फिर एक्स की गुणा चार में करेंगे तो चार एक्स आएगा, और माइनस की भी तो गुणा होगी इस प्लस के साथ तो माइनस आएगा, फिर इस माइनस की प्लस के साथ इंटू होगी तो माइनस आएगा, प्लस माइनस प्लस माइनस होता है, और थ्री की एक्स में होगी तो थ्री एक्स होगा। देखो मैंने क्या करा, इस माइनस की गुणा इसमें करी और इस माइनस की गुणा इस प्लस में करी, माइनस की प्लस के साथ इंटू होगी माइनस आएगा, माइनस की प्लस के साथ इंटू होगी माइनस आएगा, ठीक है। ये भी प्लस का नंबर है, ये भी प्लस का नंबर है, और चार की एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगी चार एक्स आएगा, और तीन के साथ मल्टीप्लाई होगी तो तीन एक्स आएगा। इस एक्स की जो है इसमें भी मल्टीप्लाई करी है तो थ्री एक्स हुआ है, और इसके साथ भी मल्टीप्लाई करी है तो क्या हुआ है, फोर एक्स हुआ है। समझ आ गई बात। और ये वन हमारा एज it is लिख दिया जो यहाँ से चला आ रहा है। इसके बाद हम इनके पेयर बना के देख लेंगे, इनके पेयर बन रहे हैं, यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है देखो स्टूडेंट, चार इसमें भी है, चार इसमें भी है, एक्स इसमें भी है, एक्स इसमें भी है। तो सबसे पहले मैंने एक्स कॉमन ले लिया और फिर चार भी कॉमन ले लिया। यहाँ क्या बचा, चार तिया बारह, यानी कि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो थ्री यहाँ बचा और एक एक्स भी तो बचा। जब एक्स की एक्स में इंटू होगी तो एक्स स्क्वायर आएगा। आप खुद भी देख लीजिए, चार एक्स की और थ्री एक्स की इंटू करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आएगा और माइनस एज it is आ जाएगा आपका, और ये आपका चार एक्स कॉमन जा चुका है तो यहाँ बचेगा वन। यहाँ से माइनस वन कॉमन ले लेंगे क्योंकि कुछ कॉमन आ नहीं रहा है, और ये माइनस वाला जो टर्म है ये प्लस हो जाएगा।
ठीक है जी, और ये प्लस वाला टर्म माइनस हो जाएगा क्योंकि आपने माइनस कॉमन ले लिया है। इसके बाद जो आपकी टर्म आएगी इस वा, ये वाला और ये वाला पेयर सेम बन चुका है, तो एक लिख लेंगे, इनमें से कोई सा भी एक उतार लो, थ्री एक्स माइनस वन, और ये वाला जो बचा है और यहाँ पे जो वन बचा है क्योंकि वन कॉमन लिया था, इसे एक साथ लिख देंगे तो क्या लिख देंगे, फोर एक्स माइनस के वन। तो स्टूडेंट फैक्टर हमारे कितने आ गए इसके, थ्री एक्स माइनस वन और फोर एक्स माइनस वन, ये दो इसके फैक्टर हैं polynomial के। ये जो हमारा polynomial है पी एक्स, इसके ये फैक्टर हैं कौन से, थ्री एक्स माइनस वन और four x minus one. Thank you.